Hello friends, welcome to my YouTube channel competition Tak. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन ने जो कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन 66 नंबर है उसके प्रीलिम्स के लिए नोटिफिकेशन निकाल दिया है। अभी आप लोगों को उसके बारे में कंप्लीट डिटेल्स में आप लोगों को बताऊंगा और मेन मेन डिटेल्स में छोटी सी वीडियो में दो मिनट की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा। लेकिन जिससे पहले कि मैं स्टार्ट करूं, जो भी स्टूडेंट्स हमारा चैनल Competition Tak पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करें वो आप लोगों तक पहुँच सके। तो अभी आप देख सकते हैं BPSC ने एक नोटिफिकेशन निकाला है 16 सितंबर की डेट में, जो आप लोग देख सकते हैं। अभी मैं इसको हाईलाइट कर रहा हूँ। In advertisement and instructions for filling online application for sixty six combined competitive examination. तो ये एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है। जो इसकी टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं वो है 731। इसके बारे में कंप्लीट जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। जो इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है वो मैं कवर करूँगा। छोटी सी वीडियो है, आप ज़रूर इसमें स्किप ना करें। तो इसमें सबसे पहले मैं बता दूं कि इसमें एलिजिबिलिटी ग्रेजुएशन है, किसी भी प्रोग्राम में आप ग्रेजुएट हैं या इक्विवेलेंट किया है तो आप एलिजिबल हैं। दूसरा टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 731 है और जो ब्रांच वाइज वैकेंसीज आप लोग देख सकते हैं लिस्ट में है, रिफर कर सकते हैं। नोटिफिकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूँ, वहाँ से भी आप डाउनलोड करके रिफर कर सकते हैं। दूसरा जो एज लिमिट का क्राइटेरिया है, तो मिनिमम एज लिमिट है ट्वेंटी ईयर्स, कुछ पोस्ट के लिए ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी टू भी है। और मैक्सिमम का अनरिजर्व्ड मेल के लिए थर्टी सेवन, फीमेल के लिए फोर्टी अनरिजर्व्ड और बीसी और ईबीसी के लिए भी फोर्टी और एससी एसटी के लिए फोर्टी टू ईयर्स है। तो गवर्नमेंट के जो रेगुलेशन है उसके अनुसार इसमें एज रिलैक्सेशन दिया गया है। अप्लाई करने की जो फीस है वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। और जो कैटेगरी के कोड है ऑनलाइन फॉर्म में फिल करते वक्त आप लोग उसमें स्क्रॉल डाउन में सेलेक्ट कर पाएंगे, ये दिए हुए हैं। जो एससी के लिए जीरो टू, एस टी के लिए जीरो थ्री, ई बी सी के लिए जीरो फोर, बी सी के लिए zero five and E W S economical weaker section के लिए जीरो सेवन है। ये आप लोग रिफर कर सकते हैं। जो फॉर्म अप्लाई करने की डेट्स की बात करें तो 28 सितंबर 2020 को फॉर्म का लिंक अवेलेबल हो जाएगा सेम वेबसाइट पे, और जो 20 अक्टूबर 2020 तक आप लोग ये फॉर्म भर पाएंगे। अगर एप्लीकेशन फ़ीस की हम बात करेंगे तो 600 फीस है, वो है जनरल के लिए, अदर्स के लिए 600 है और S C S T women of Bihar के लिए 150 और पी डब्ल्यू डी के लिए 150 फीस है। तो जो इंपॉर्टेंट फीस भी मैंने आपको बता दी है। और एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है, जो प्रीलिम्स में आप फॉर्म भरेंगे उसमें आपको एक सब्जेक्ट मेंस का आपका भरना है। अभी इच्छा अनुसार आपको चयन करना है। अगर आप एक बार चयन कर लेंगे तो बाद में वो चेंज नहीं किया जा सकता किसी भी शर्त पे, और उस पर विचार नहीं किया जाएगा। और जब परीक्षा प्रीलिम्स में सफल होंगे उनके एक और फॉर्म भरना पड़ेगा मेंस के लिए, फीस पे कर, पे करनी पड़ेगी और आप मेंस दे पाएंगे। जो सब्जेक्ट हैं वो दिए गए हैं, इसमें से आप कोई भी सब्जेक्ट का चयन कर सकते हैं। एग्रीकल्चर, कृषि विज्ञान, आप लोग देख सकते हैं लिस्ट, मैं पूरा नहीं बताऊंगा, आप लोग देख सकते हैं लिस्ट को मैं स्क्रॉल डाउन कर सकता हूं, आप लोग रिफर कर सकते हैं।
डेट्स मैंने बताई थी फॉर्म भरने की, बाकी सब कॉमन इंस्ट्रक्शन है। 28 सितंबर से फॉर्म अवेलेबल हो जाएगा। और ये डिटेल्स थी हमारी। जो BPSC का प्रीलिम्स है, ये एग्जामिनेशन है 27 दिसंबर 2020 को शेड्यूल्ड, अभी तक संभावित है कि इस डेट में एग्जाम हो जाए। तो ये हमारी कंप्लीट डिटेल्स थी, शॉर्ट में मैंने आप लोगों को बताई है। फर्दर Competition एग्जाम से जुड़े हर अपडेट व फ्री क्लासेस पाने के लिए आप हमारे चैनल Competition Tak को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें, ताकि जब वीडियो हम अपलोड करें आप लोगों तक पहुँच सके।